अब नीचे वाला राइग दोनों में डिफरेंस क्या है ? बोल्ड अभी ये क्या है ? टैलिक है या नहीं है ? नहीं है क्यों ? सिंपल है क्योंकि तिर्शा नहीं हुआ जब तिर्शा हो जाए गाई ये इसका मज़ब इटैलिक है आगे तिरसे में कि क्या नहीं है तीसरा लाइन एक टाइप करो यू यू का मतलब अंडर लाइन ये वाला चीज मतलब आप अपने टेक्स्ट के नीचे जो आप टाइप कर रहे हो उसके नीचे आप लाइन को ला सकते हैं यह वाता अपका अब हम इन टीनों फॉर्मेटिंग को एक साथ किसी भी लाइन के उपर किसी भी पैराग्राफ पर कर सकते हैं यह कोई बाउंडेशन नहीं है यह आप अगर अल्ड कर दिया तो आप सभी देखिए लाएजी यह सेवन है एकस्पी में क्या होता है आप बिना सेलेक्ट किये फॉर्मेटिंग कर सकते हैं जो भी आपने टाइप करेंगे ना उसके बाद उसको अगर बोल्ड करना चाहते हैं आपको सिर्फ अपने बी पे लेजाके पॉइंटर क्लिक करना होता है क्या होगा जितना भी टाइक्स अ परेग्राफ होगा ना उस के अंगर सारा बोल्ड होगा यहीं तो एक्सपी और सेवन पे डिफरेंस होता है वो ओड वर्जन है और यह निव वर्जन है अब 8 यूज करेंगे तो उसमें खुश हो रहाएगा यह फॉंक्शन की बात होती है जैसे अब हम गाड़ी होती है ना पहले कोल्ड में गावदूद था पाई अब देखे कितने सारे बाइक्स आगे उसी तरीगे का यह भी है एक्सपी वर्जन होग सेमें और बाखी सारा जो भी है क्लियर है सब कुट आओ पेंट के अंदर अगर आपको टेक्स्ट के कलर को चेंज करना हो क्या होता है क्या होता टेक्स्ट जो यह वर्ड है जो हम टाइप कर रहे है वो क्या होता है इस टेक्स्ट के कलर को छेंज करना हो पेंट के अंदर तो हम क्या करें सेवन में उसके बाद जो भी हमें पोईटर ले जाएंगे लिख करेंगे डिश्टी में अगया है पूर्प उस लाइट के आगे हमें कर्सर को रखेंगे और वहां पे क्लिक कर देखेंगे कि इतना करने कि इतना करते हैं कि अपने करने से पहले आप उस्टेट्स को सब्सक्राइब उसके बाद पर चेंज करेंगे कि कर अब आप जो लोगों ने नहीं पढ़ाया टीशिंग नहीं किया उनको किसी भी आलक में करना है और आपको मैं एक और चीज रूल बताऊंगा, पांडेशन जो है, 45 मिनट के अंदर आपको क्लास कवर करना है, ठीक है, 45 मिनट मतब, अगर 9 बज़े आपने स्कार्ट करना है सेशन, किने बज़े खतम होगा हूँ, 9.45 पे खतम होना चाहिए, ये उनकी रिस्पॉंसिलिटी हो क्यों कैसे अपने स्टुडेंट को पढ़ा रहा है, आप अपने क्लास में अगर बज़े शुनू है, तुम्हां कर सकते हैं, कोई बात में, नहां तक चल रहा है, वहां तक फीक है, खतम पर देजिए, अबले लिक्ता देजिए, क्योंकि हमें और भी कुछ कवर करना है, और थोड़ा प्लीज, आप लोग अपने ना रजिस्टर या नोट बुक जो भी है, लेकर आईए, जो इंपोर्टेंट पॉइंट्स है, उन्ट नोट कर लिए ठीक है, आपके लिए असानी रहेगा, ठीक है, कलर चेंज कर लिए सभी रहे, ठीक है, यहां तक क्लिर है, यह इतन इसमें इंपोर्टेंट था, आगे हम कुछ और सेखेंगे, जब राइटर सुरू करेंगे, पेंट में इतना बहुत है, ठीक है, क्लास एट में आपका यही चीज प्रैक्टिस था, आपको उसमें चितर दिखाये जाते है, एक बार आप क्लास को प्ले करो, क्लास एट का, इ इस वाले बटन का उप्योर क्यों करते हैं, आपकी कीवोर्ड भेहना ऐसा, इसको दबाएंगे तो करसर कहा चला जाता है, निचे, मतलब नए लाइन में चले जाते है, यहां पर करसर है, अगर मैं यहां से इंटर बटन का उप्योर कर रहा हूं, तो यह आगे का तो टेक्स से एक जाले हैं, नीचे आगे कीवोर्ड नेकर ना प्योर बटन काल टाने, आपके यहां पर रख़ेंगे और णों से पर कर सकुन है, का तो क्यो थे इंटर दाएंगे progressor का प्योर्ड जातु Яने से यहां जाते हैं, निचे पार शाएंगे प्योर्ड आगे कीवोर्ड शेरा नियु लाइन गया अगले लाइन गया जाए कि लिए खिलेगा सबको तो ये अंटर बटन का उत जोग होता है लेख खोश्य एंटर बटन से हमें नेक्स लाइन अधवर नीव लाइन में जाने के लिए करते हैं अब एरो की कितनी प्रकार्टी होती है नो को ऐरो कीस कितनी प्रकार्टी होती है आप पताओ आप पताओ कोन-फॉन सी होती है अप प्रकार और नेफ्स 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 डाइटे में वहला है इसका उप्योग किसलिए करते हैं करसर को मूफ कराने के लिए करसर कुहना होता है जो पेंट ये सीच में अगर टेक्स कुल ले लिए हमने करता है खुरा तो चलों करता है आप जबीद्ध करता है प्वान्ट नमिड़ना ओजाएं आप कन्फियilda स्थी आधि 있나 MS Paint में delete button इस का upube आपको पता है? का upube क्यों करते हैं? delete button से आप cursor के right side के word को मिटाते हैं MS Paint में delete और backspace में क्या difference होता है? एक खुटा सा example जल्दी से पता दीजिए दोरो का difference कौन बताएगा? backspace delete आप बताओ जल्दी बो backspace और delete और difference ये cursor है मेरा backspace दबाँगा तो किदर delete होगा? left side में और delete दबाँगा तो right आगे side में सबको clear आया? इस से आप cursor के left side के word को मिटाते हैं और delete button से आप cursor के right side के word को मिटा सकते हैं अब आप सभी अपने computer को on करें और MS Paint की इन बाद click करें और आप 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 सभी शिर्फ टाइब करें आप क्या सिखेंगे शिर्फ टाइब करना टाइब की लिखा करेंगे आप ए लिखा हुआ तो select करेंगे और आप पेंड के सीट पर drag करेंगे ठीक है अब आज की कर्सा में fruits, vegetables, shapes, number और objects के नाम टाइब करेंगे आजिए अब क्लास शुरू करते हैं सबसे पहले दीवे चित्र में fruits हैं इन fruits के नाम आपको एक ही box में दिलना है दीवे चित्र को देखें और पताएं कि इस fruits को क्या कहते हैं क्या है क्या टाइप करना आपको apple कैसे टाइप करेंगे A select करेंगे paint के सीट के लेंगे drag करेंगे और फिर A double P type करेंगे किजी जल्दी से एक box लिजी एपल टाइप किजी है मैं सबका चेक करूंगा आपको इसके formatting भी करनी है क्योंकि मैंने आपको formatting भी सिखा दिया formatting कौन वन सी होती है जैसे आपने नाम टाइप कर लिया apple को select कर लीजिये उसके बाब उसको color change कीजिये या bold कीजिये इससे क्या होगा practice करते रहेंगे जब तब मैं सबके लिए wait करूंगा जिसने पहले type किया उसको practice होगा ज्यादाब repeat करेंगा उसको यार रहेगा भूलने की chances कम होगी आप करके पैट जाओ करके टाइप करके फिर कोई फायदा नहीं apple समने type कर लिया formatting कर लिया formatting कर लिया समने ठीक है आप बढ़ाँ आपने कौन सी formatting किया है apple पे क्या change किया apple type कर लिया अब उसके आपने क्या change किया color किया बरत minimize करो हाँ मिनी इस पर क्या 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 आपने color मुझे बताओ इसका color change करना है कैसे change कर लिया क्या क्या आपने color change करने के लिए बरत आप select करो select कर लिया color palette में जाओ बरत कौन सा है color palette अले ये बला ये बला ठीक है select